हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मेरा नाम नबील है। एप्पल ने रिलीज किया iOS 18.1.1 ये पब्लिक स्टेबल वर्जन है, आपके सभी के आईफोन्स के लिए आया होगा। अगर आप स्टेबल वर्जन iOS 18.1 या उससे पुराने किसी भी वर्जन पे चल रहे होंगे, iOS 17 चला रहे होंगे, 16 चला रहे होंगे, अगर आपका iPhone iOS 18 सपोर्ट करता है तो 18.1.1 का अपडेट आपको सेटिंग जनरल सॉफ्टवेयर अपडेट में देखने मिल जाएगा। ये उन लोगों को नहीं मिलेगा जिन्होंने बेटा अपडेट्स ऑन रखा है। अगर आप iOS 18.2 के बेटा पे अपने फोन को चला रहे हो तब भी, भी आपको ये अपडेट देखने नहीं मिलेगा। लेकिन अगर आप 18.1 पे हो और या उसके पुराने वाले किसी वर्जन पे हो और आपने बेटा अपडेट्स ऑन रखा हुआ है तो उसको ऑफ कर दीजिए, अपडेट आपको देखने मिल जाएगा। अपडेट 18.1.1 अचानक एप्पल ने पुश क्यों किया, तो हमको पहले से अंदाजा था इसका कि एप्पल ये अपडेट कभी ना कभी पुश करने वाला है। 18.2 आने के पहले मैंने आपको बीच में भी बताया था इस बारे में। पिछले वीडियोस अगर आपने अपडेट से रिलेटेड देखे होंगे कि Upcoming Updates में 18.1.1 भी एप्पल का प्लान है, क्योंकि इंपॉर्टेंट फिक्स है, कुछ सिक्योरिटी वल्नरेबिलिटीज है, इसको फिक्स करने के लिए एप्पल ने यहाँ पे अपडेट पुश किया है। अपडेट का साइज है 411 एमबी का मेरे iPhone 16 pro max पे। आपके पास कोई भी iPhone होगा, अगर 18.1 से आप अपडेट कर रहे हो तो अराउंड 400-500 एमबी का ही अपडेट आपको देखने मिलेगा। लेकिन अगर आप 18.1 से किसी पुराने अपडेट से इस अपडेट पे अपडेट कर रहे हो, जो अपडेट का साइज है वो बड़ा देखने मिल सकता है। अपडेट करने से पहले मेरे iPhone 16 pro max में 18.1 चल रहा था और यहाँ पे जो अवेलेबल फ्री स्पेस था वो था 601.76 जीबी का, मोडेम फर्मवेयर था 1.11.01। अपडेट करने से पहले जो बिल्ड नंबर था वो था 22B83 और अपडेट करने के बाद यहाँ पे 18.1.1 आ गया है। अवेलेबल फ्री स्पेस अराउंड 500 एमबी से बढ़ गया है। तो ये बहुत अच्छी चीज है iOS 18 के अपडेट्स में कि अभी तक 99% टाइम मैंने देखा है कि अवेलेबल फ्री स्पेस जो है अपडेट करने के बाद बढ़ती है। तो 602.28 जीबी हो गया है। मोडेम फर्मवेयर यहाँ पे आपको नया देखने नहीं मिलने वाला। ये जो अपडेट है इसका बिल्ड नंबर है 22B91। इस अपडेट में क्या कुछ नया है या फिर क्या बग फिक्सेस है, आइए चेकआउट करते हैं। बग फिक्सेस को What's New के साथ इसलिए मैं क्लब कर रहा हूँ यहाँ पे क्योंकि इस अपडेट में नया कुछ है ही नहीं। 18.1 ही है पूरा, तो वही कॉल रिकॉर्डिंग, वही सारी चीजें जो आपको 18.1 में देखने मिलती है इसमें भी आपको देखने मिल जाएगी। यहाँ पे सेटिंग में फिर से एक बार लेके चलता हूँ, जनरल में लेके आता हूँ, अबाउट में लेके जाता हूँ, iOS वर्जन में जाऊंगा, यहाँ पे लर्न मोर पे टैप करूंगा तो यहाँ पे देख सकते हैं कि this update provides important security fixes and is recommended for all users. तो ये क्या सिक्योरिटी फिक्सेस है, क्या रिकमेंडेड है फॉर ऑल यूजर्स, वो भी चेक करेंगे। लेकिन सबसे पहले बात कर लेते हैं जो बग्स यहाँ पे फिक्स हुए हैं। तो यहाँ पे स्क्रोलिंग का कुछ लोगों को बग आ रहा था, खास करके जिन लोगों के आईफोन्स में प्रोमोशन डिस्प्ले है या फिर उन लोगों को भी जिनके अंदर प्रोमोशन नहीं है, स्क्रोलिंग में लैग वगैरह महसूस हो रहा था। मुझे तो नहीं हो रहा था लेकिन कुछ लोगों को हो रहा था, तो यहाँ पे आपको अब फिक्स होता नजर आएगा। अब ये लैग जो है यहाँ पे नहीं दिखेगा आपको। टाइप करते वक्त भी अगर कोई लैग आप महसूस कर रहे थे तो वो भी लैग यहाँ पे जो है आपको महसूस इस बार जो है नहीं होगा। इस अपडेट में काफी अच्छे से इसको ऑप्टिमाइज किया है एप्पल ने। इसके अलावा कोई भी यहाँ पे ऐसे बग्स थे नहीं जो फिक्स करने की जरूरत थी। Battery के बारे में आगे हम बात करने वाले हैं तो उसके बारे में जो है आगे मैं आपको बताऊंगा। फिलहाल यहाँ पे इस अपडेट के अंदर क्या एप्पल ने Security updates प्रोवाइड किए हैं वो चेक करते हैं। तो यहाँ पे एप्पल के वेबसाइट पे हम आ गए हैं अबाउट एप्पल सिक्योरिटी रिलीजेज में और नीचे चलते हैं। यहाँ पे आपको देखने मिलेगा iOS 18.1.1 and iPadOS 18.1.1, ये दो ही अपडेट जो है 18.1.1 के एप्पल ने अभी पुश किया है। तो यहाँ पे लिखा है अबाउट एप्पल Security updates, इसके बारे में आप पढ़ सकते हैं, कुछ खास नहीं है। लेकिन यहाँ पे जो अपडेट में फिक्स किया गया है वो देखिए। तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट फिक्सेस है, ये जावास्क्रिप्ट कोर से रिलेटेड जो कि iPhone टेन से लेके लेटेस्ट iPhone के ऊपर और लेटेस्ट आईपैड के ऊपर भी काम करेगा। यहाँ पे प्रोसेसिंग हो रही थी मेलिशियसली क्राफ्टेड वेब कंटेंट की, जो आर्बिट्री कोड एग्जीक्यूशन करता था, तो एप्पल इसके बारे में अवेयर था, जिसको उन्होंने यहाँ पे फिक्स किया है और this issue was addressed with improve check करके लिखा हुआ है। अगली चीज सफारी से रिलेटेड यहाँ पे फिक्स की गई है। वेबकिट के बारे में यहाँ पे दिया हुआ है कि यहाँ पे भी सेम चीज हो रही थी और इस पे इंटेल बेस्ड मैक सिस्टम्स वगैरह पे भी जो है ये एक्सप्लॉयटेशन हो रहा था। कुकी मैनेजमेंट इशू जो है इसमें एड्रेस किया गया है विद इंप्रूव स्टेट मैनेजमेंट। तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट फिक्सेस है दो, जो आपके फोन में कुछ भी डेटा लॉस, प्राइवेसी से रिलेटेड कुछ भी इश्यूज, इस सबको फिक्स करने के लिए यहाँ पे एप्पल ने पुश किया है ताकि आपका कोई डेटा ना चुरा सके और आपकी प्राइवेसी बरकरार रहे। अब बात करते हैं हम यहाँ पे Battery के बारे में। तो यहाँ पे चलते हैं पीछे और यहाँ पे चले जाएंगे हम अब Battery में। तो यहाँ पे Battery हेल्थ सबसे पहले दिखाता हूँ, हंड्रेड परसेंट थी, हंड्रेड परसेंट है। फोन के फिफ्टी वन साइकिल काउंट हो चुके हैं। फर्स्ट दिन से इस्तेमाल कर रहा हूँ मैं मेरा iPhone 16 pro max, ये मेरा प्राइमरी iPhone है। रही बात Battery life की, तो यहाँ पे देख सकते हैं मैं एटी परसेंट तक ही चार्ज करता हूँ और एटी परसेंट के बाद जो है मैं उसको ट्वेंटी परसेंट तक लेके आता हूँ, फिर चार्जिंग पे लगा देता हूँ ताकि मेरी Battery हेल्थ जो है लॉन्ग टर्म में अच्छी मेंटेन रहे। मैंने चार्जिंग लिमिट एटी परसेंट पे सेट करके रखा है। Battery life इस वाले Update की कैसी है ये मैं आपको तीन से चार दिन में चेक करके इंशाल्लाह बताने की कोशिश करूंगा। 18.1.1 जो है ये वाला Update, इसकी Battery life चेक करके ही बताना जो है समझदारी है। अभी कुछ बोल दूंगा मैं आपको, आगे जाके आपको गलत एक्सपीरियंस भी हो सकता है। बाकी iOS 18.1 का मैंने रिव्यू वीडियो बनाया था, उसमें आप Battery life के बारे में चेक कर सकते हैं कि कितनी Battery life मुझे iOS 18.1 में देखने मिली थी। अभी बताना नामुमकिन है क्योंकि Update जो है अभी अभी आया है। अब बात करते हैं Storage की और network के बारे में। तो यहाँ पे iPhone Storage में चलते हैं, जैसे मैंने आपको बताया था अवेलेबल फ्री स्पेस बढ़ गई है Update इंस्टॉल करने के बाद। यहाँ पे देखिए रिव्यू डाउनलोडेड मीडिया करके आया है, तो इसको भी आप रिव्यू कर सकते हैं टैप करके। और यहाँ पे ये जो वीडियो है अगर आप यहाँ से डिलीट करना चाहते हैं तो डिलीट भी कर सकते हैं। ये वीडियो डाउनलोड हो गई थी मेरे फोन में, यहाँ से डिलीट करके मैं अवेलेबल फ्री स्पेस बढ़ा सकता हूँ। और यहाँ पे अगर मैं पीछे आ जाऊँ और नीचे आपको लेके चले जाऊँ तो यहाँ पे देख सकते हैं सिस्टम डेटा फिर से one point zero seven G B पे आ चुका है, जो मेरे फोन के लिए स्टैंडर्ड रहता है, जो मेरा प्राइमरी फोन है। अभी इस बार मुझे ये चीज फ्लक्चुएट होते यहाँ पे नजर नहीं आ रही, लेकिन ये सिस्टम डेटा फ्लक्चुएटिंग रहता है और आपके फोन में अगर ज्यादा कम है तभी भी टेंशन लेने की बात नहीं है। दस जीबी पंद्रह जीबी तक भी ये हो सकता है डिपेंडिंग ऑन the use. मैं बहुत ज्यादा यूज करता हूँ लेकिन फिर भी मेरा फोन बहुत अच्छे से ऑप्टिमाइज्ड है। रही बात network की, तो network में देखिए होपफुली तो कोई चेंज नहीं होगा, network Performance अच्छा था, network Performance अच्छा रहेगा तो बहुत अच्छी बात है, अदरवाइज यहाँ पे दिक्कत आ सकती है। इस वाले Update के अंदर कोई भी modem update नहीं आया है, तो इसलिए यहाँ पे जो है सेम Performance देखने मिलना चाहिए। अगर इंप्रूव होगा तो अच्छी बात है, नहीं होगा तभी मैं आपको बताऊंगा। यहाँ पे आप लोग अगर पूछ रहे हो ये आइकन्स कैसे आ गए, तो 18.1 का फीचर है, इसमें आप यहाँ पे कंट्रोल सेंटर में जाके सेपरेट आइकन्स ऐड कर सकते हो ताकि इंस्टेंटली आप उस पर क्लिक कर दो और यहाँ पे आपको जो भी करना है, डेटा ऑन ऑफ करना है, वो यहाँ से आप कर सकते हैं। अगर आप वंडर कर रहे हो कि यहाँ पे गेमिंग मोड क्यों आ रहा है, तो मूसा भाई जो है हमारे वो गेम खेल रहे हैं, जिसकी वजह से बार बार गेमिंग मोड फोकस का एक्टिवेट हो रहा है, क्योंकि एप्पल आईडी मेरी लगी है सब जगह। ओवरऑल Performance कैसा है? तो ओवरऑल Performance तो अब ठीक ही लग रहा है। सारे एप्लीकेशन मैंने ओपन करने की कोशिश किया, सब कुछ ठीक ठाक काम कर रहे हैं, क्रैशिंग वगैरह यहाँ पे देखने नहीं मिल रही। तो अभी तो इसके बारे में कुछ बताया नहीं जा सकता। ओवर हीटिंग भी नहीं है, हालांकि मैंने benchmarks रन किया तो अभी ओवर हीट नहीं हो रहा है। देखते हैं आगे जाके कैसा Performance रहता है तीन से चार दिन के अंदर। गीकबेंच का स्कोर मैं आपको दिखा देता हूँ, पिछला और अभी वाला। सीपीयू के अंदर चलते हैं, पिछला स्कोर था three four nine three eight six four six और आपका है three four five four eight four two zero. तो यहाँ पे ऑलमोस्ट सिमिलर है। मल्टी कोर स्कोर में हमारे जो है दो सौ पॉइंट के करीब कम हुआ है। देखिए eighty six, eighty seven hundred था। बाकी यहाँ पे जो है ये भी मैं ठीक ही बोलूंगा क्योंकि सिंगल कोर का स्कोर जो है वो ऑलमोस्ट सिमिलर ही है जितना था पहले। लेकिन फिर भी देखते हैं, एक बार फिर से कभी रन करूंगा मैं जब अपडेट का रिव्यू बनाऊंगा उस टाइम पे आपको बताऊंगा। बाकी यहाँ पे जीपीयू का जो स्कोर है वो सिमिलर ही है, अभी थर्टी टू थाउजेंड की रेंज में ही है चल रहा है, तो इसमें कोई दिक्कत नजर नहीं आ रही। सीधे मुद्दे की बात पे आते हैं, क्या आपको iOS 18.1.1 इंस्टॉल करना चाहिए? अगर आप iOS 18.1 पे हो तो इंस्टॉल कर लेना चाहिए क्योंकि यहाँ पे इंपॉर्टेंट Security fixes थे। लेकिन अगर आप देखना चाहते हैं कि इसमें Battery life कैसी रहेगी, इसमें network Performance कैसा रहेगा, इसमें ओवरऑल फोन की हीटिंग और Performance कैसा रहेगा, तो आपको मेरे रिव्यू का इंतजार करना चाहिए जो मैं तीन से चार दिन में अगले बनाने की आपके लिए कोशिश करूंगा। हो सकता मोस्ट प्रॉब्ली मैं कोशिश करता हूं कि इसी वीक में आपको बना के दे दूं। अगर आप फिर भी वेट नहीं करना चाहते तो अपडेट कर सकते हैं। वैसे ये जो छोटा अपडेट है, इंक्रीमेंटल अपडेट बोल सकते हैं आप, या फिर इसमें जो इंपॉर्टेंट Security fixes है उसके लिए पुश किया गया, तो इतनी कोई रिस्क वाली बात नहीं है। Upcoming Updates क्या कुछ आपको देखने मिल सकते हैं, तो आइए कैलेंडर में चलते हैं। और यहाँ पे दिसंबर के सेकंड वीक में आपको iOS 18.2 का पब्लिक स्टेबल वर्जन देखने मिलेगा, जिसमें आपको इमेज प्लेग्राउंड, इमेज वॉन्ड जैसे कमाल के फीचर्स देखने मिलेंगे, जिससे आपका एप्पल इंटेलिजेंस का एक्सपीरियंस जो है और बेहतर हो जाएगा और विजुअल इंटेलिजेंस भी मिलेगा जो कि ये कैमरा कंट्रोल बटन वाले आईफोन्स के अंदर काम करता है। यही दिखाई दोस्तों आज के इस अपडेट की जो कि था iOS 18.1.1। उम्मीद करता हूँ आपको आज का वीडियो पसंद आएगा। पसंद आए तो लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Good bye.